Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College, Shri Ganga Nagar. We are studying Constitutional Law of India and next question is jurisdictions of the Supreme Court. और इसके लावा qualification क्या है, judges की Supreme Court की, वो हम यहाँ पर discuss करेंगे. इसके लावा, High Court के judges और उनकी qualification, उनकी jurisdictions की बात जो है, इस question में हम करेंगे. Most important question है, examination में आने की possibilities की हमेशा बनी रहती है. तो देखिए, introduction की बात करें, तो यहाँ पर यहीं लिखा है कि Central State में जो division of powers होता है और इसकी वैसे जो है, यहाँ पर judiciary system होना बहुत जुरूरी है. क्योंकि Federal Constitution में हमेशा Central State के बीच में power की distribution होती है और जब power की distribution जो है Central State के बीच में होते हैं तो वहाँ पर dispute की possibility भी हमेशा बनी रहती है. और उस condition में जहाँ पर Constitution के किसी provision से लेटेड, Central State और उनकी power से लेटेड को dispute करेड हो जाता है तो उस Constitution की interpretation जो है बहुत जुरूरी हो जाती है और यही interpretation जो है हमारा judicial system यहाँ पर करता है तो हमारी judiciary जो है हमारी supreme court जो है वह supreme protector of the constitution है वह हमेशा Constitution को protect करने का काम करती है क्योंकि government जो होती है State government जो होती है यह Central government जो होती है वो Constitution के provisor को अपनी political will के according जो है कि Supreme Court को जब भी किसी Constitution के provision को interpreted करती है तो वो यह देखती है कि जो हमारे Famous of Indian Constitution थे उनका object क्या था उस provision को लिखने के पीछे तो उसे साब से Constitution को एक्चल में पर्टक्ट करने का काम करती है जब स्टेट गॉवर्मेंट और हाई कोड्र में किसी भी तरिके का को डिस्प्यूट जो है कोई भी डिस्प्यूट जो है Constitution के provision से लेटर हो जाता है तो Supreme Court जो है Constitution की Supreme पर्टक्टर भी है इसके लावा Supreme Court जो फंडामेटर राइट की भी जो है पर्टक्टर यहां पर है वह सिटिजन के जितने भी राइट्स होते हैं जितने भी उनके फंडामेटर राइट्स हैं उनको भी प्रटक्ट करने का काम यहां पर करती है क्योंकि Constitution of India में पर्ट्री में फंडामेटर राइट्स दे रखे हैं और उनको पता है कि वह सारे राइट क्या है वह सारे राइट इनफोसिवल बाई Supreme Court है Supreme Court और High Court जब भी सिटिजन के राइट जो है वालेट होते हैं तो उस कंडिशन में वो उनको भी प्रटक्ट करते हैं सिटिजन के राइट को भी वह वहाँ पर प्रटक्ट करते हैं तो यह है यहां पर इंट्रोडक्शन इसके लावा अब देखते हैं यहां पर most important thing कि Supreme Court के constitution क्या है Supreme Court में कितने judges और Chief Justice के अलावा वहाँ पर कितने judges वहाँ पर और होते हैं तो आर्टिकल 124 के अंडर जो है इंडिया में Supreme Court की बात की गई है और इसमें यह भी बताया गया है कि Chief Justice के अलावा Supreme Court के या Indian Chief Justice of India के अलावा यहां पर seven other judges होंगे जब तक कि Parliament जो है उनके number को बढ़ा नहीं देता है तो initial जब 124 आर्टिकल के अगोडिंग जब हमारे constitution लिखा गया था तो वहाँ पर Chief Justice के अलावा seven other judges थे 1977 में यह 18 हो गए including Chief Justice और 1986 में इनको और बढ़ाके 26 कर दिया गया including Chief Justice और इंडिया और आज यह Supreme Court में जो है present में 26 जो है तो constitution यहां पर यह बताता कि interpretation substantial question of law अगर को क्रेट हो जाता है constitution में interpretation की बात अब आ जाती है तो 145 आर्टिकल में यह साफ लिखत का है कि कम से कम वहां पर minimum number of judges जो होने चाहिए जो उस hearing को ले वो 5 होने चाहिए तो किसी भी constitution की interpretation से लेटर या constitution से लेटर को substantial question of law क्रेट हो जाता है तो उस condition में कम से गर 5 judges जो है उस matter को वहां पर सुनेंगे तो यहां पर आपने देख लिया कि supreme court का composition क्या है आर्टिकल 124 में उनका composition बताया गया है और साब यह बताया गया है कि कितने judges वहां पर होंगे तो present ले यहां पर 26 judges है अभी तो और भी बढ़ चुके है minimum number of judges कितने होंगे यह बताया नहीं क्या है तो time to time जो है Parliament जो है by making law जो है judges की संख्या को numbers को बढ़ाते रहते हैं qualification क्या है judges की तो यहां पर बताया गया है judge जो है उसकी यह qualification होनी चाहिए Supreme Court के judges की Indian citizen हो हाई कोर्ट में at least five consecutive year जो है judge रहा हो या फिर हाई कोर्ट में 10 consecutive year उसने advocate वो रहा हो और president की opinion में वो एक jurist of law हो master of law वहां पर होना चाहिए यह qualification यहां पर बताय गई है इसके अलावा जो भी person जो है Supreme Court में justice appoint होता है Chief justice of India appoint होता है other justice appoint होता है उसका ओथ जो होता है judge का यह भी बताया गया है तो removal का जो procedure है वही procedure है जो कि president के removal के लिए है जिसको हम impeachment वहां पर बोलते है article 124 clause 4 के under procedure बताया गया है कि किस तरह के Supreme Court के judge को remove किया जा सकता है इस procedure को impeachment जो है बोला जाता है the judge of the Supreme Court can be removed from the office only on the basis of two grounds तो किसी भी judge Supreme Court के किसी भी judge को जो है उसकी office से दो ground के basis पे जो है remove किया जा सकता है एक proven misconduct और दूसरा incapacity misconduct अधर वो अपनी post का misutilization या misconduct करता है post से later दूसरा उसमें incapacity आ जाती है means वो insolvent हो जाता है या पागल हो जाता है इस condition की incapacity उसमें आ जाती है तब भी उसको उसकी post से हटाया जा सकता है हटाने का procedure क्या है यहाँ पर बताया गया है कि वहाँ पर एक inclusion होगा inclusion means resolution pass होगा majority of number of members of the each house लोगसभा राज्यसभा लोगसभा राज्यसभा में से जो है inclusion जो है लाया जाएगा means वहाँ पर resolution लाया जाएगा जिसको वो supported होगा majority of MPs of लोगसभा राज्यसभा उसके बाद at least two-third member of the member president voting in the house want after this inclusion will be placed before the president तो उसके बाद जो है two-third majority से both house of the parliament में यह जो है bill pass होगा यह inclusion pass होगा और दोनों houses में pass हो जाने के बाद जो है यह president के पास जाएगा और इस तरिके से judge को वहाँ पर remove कर दिया जाएगा यह यहाँ पर procedure बताया गया है अब इसके लवा दोस दस we see that the process of removing judges from their post is very difficult तो judges को हटाने का process बहुत difficult है no judge can remove from the post until the generally described filed and misdemeanor and those charges have been proved against him तो जब तक उसको अपनी post से नहीं हटाया जगता है जब पर उसके जो charge लगे हुए है वो उसमें पर प्रूवना हो जाए तो constitution protect the terms of the judges by the provision तो constitution में judges को बचाने का जो हाँ पर यहाँ पर किये गये है और इस तरीके से उसका impeachment का process बताया गया जो की काफी difficult वहाँ पर है तो आपने यहाँ पर supreme court का composition देख लिया और supreme court के judges की qualification देख लिया और उनको हटाने का तरीका भी आपने यहाँ पर देख लिया जिसमें inclusion होता है resolution होता है जो की both house of the parliament में majority से पहले pass किया जाता है और उस resolution को फिर two-third majority से both houses में फिर pass किया जाता है उसके वाद president जो है उसको उसकी post से हटा सकता है अब आपके पास next question यहाँ पर आ जाता है कि supreme court का advisory jurisdiction और other jurisdiction यहाँ पर बताईए jurisdiction का मतलब यहाँ पर यह है कि ऐसे matter जहाँ पर supreme court directly उस case को सुन सकता है हेर कर सकता है तो सबसे पहले supreme court का jurisdiction जो है record पे भी है supreme court अपने आप में court of record भी है court of record का मतलब यहाँ पर यह है कि जितने भी supreme court के decision होंगे proceedings होकी उनको written में रखा जाएगा ताकि जो sub or not court है उन decision को हमेशा follow करें उन decision के basis पे ही वो similar cases में decision जो है second court जो है power भी रखता है किसी person को contempt के लिए अगर यह जो decision है यह proceeding जो है कोई person या person नहीं follow करता है तो उस condition में वो जो है उसको वहाँ पे court of contempt act के अंडर जो है punish भी वहाँ पे कर सकता है court of contempt आपको पता है आपने पढ़ा है वहाँ पे court of contempt जो है basically two type का होता है civil और criminal वहाँ पे होता है civil contempt आपको पता है अगर आप जानबूज के civil cases में उसमें दी गए decree, judgment, order, instruction, writ को process नहीं करते है court को जो promise दिये इसको पूरा नहीं करते है तो इसको civil condemnant बोला आता है और supreme court ऐसे cases में contempt of the court act 1971 के अंडर परिश्वी वहाँ पे कर सकती है दूसरा criminal contempt भी होता है जहाँ पे आप publication कर देते हैं किसी भी judicial proceeding का supreme court के अंडर जो proceeding होता है उसका publication कर देते हैं by orally or written और उससे जो है court की जो authority है वो diminishing होती है या होने की tendency वहाँ पे होती है या फिर court judicial proceeding जो होती है किस तरिके से obstruct वहाँ पे होती है या उस पे adverse effect वहाँ पे पड़ता है तो उस cases में criminal attempt उसको मारा जाता है और criminal contempt of the court act 1971 के अंडर supreme court ऐसे cases में person को punish वहाँ पे कर सकती है तो यह record empowerment जो है supreme court के पास record jurisdiction उसके पास है अब दूसरा यहाँ पे आपके पास initial empowerment इनिशल empowerment यहाँ पे क्या है जिसको हम primary jurisdiction of the supreme court में बोल सकते है article 131 के अंडर तो primary jurisdiction क्या होता है initial empowerment क्या होती है जहाँ पे supreme court directly उन cases को सुन सकती है ऐसी parties के बीच में तो अगर matter जो है dispute जो है वो union और एक से ज़्यादा state के बीच में है एक तरफ जो है central government है दूसरी तरफ एक state यहाँ एक से ज़्यादा state जो है किसी matter पे आपस में लड़ पड़ती है उनका कोई dispute हो जाता है तो ऐसे dispute सिधे supreme court में जाएंगे दूसरा एक तरफ central government है कुछ state भी उसके साथ है दूसरी तरफ एक state है यह एक से ज़्यादा state जो है आपस में उनका किसी सुप्रीम कोड में सुर्वाई के लिए जा सकते है सुप्रीम कोड ऐसे केसे को डारेक्टली वहाँ पे सुन सकता है और इनका इसके जो है initial jurisdiction जो है आ जाता है इसके लावा Initial jurisdiction with respect of fundamental right तो primary jurisdiction सिर्फ और सिर्फ यह state के dispute से लेटर नहीं है Central state के dispute से लेटर नहीं है fundamental right से लेटर भी सुप्रीम कोड का जो है यहाँ पे primary jurisdiction आता है Article 32 के अपने रिट्स पड़ी थी और रिट जो है सीधी जो है लगाए जा सकती है सुप्रीम कोड में जब किसी person के fundamental right या citizen के fundamental right की violation वहाँ पे हो रही हो तो हर एक citizen को right है कि अगर उसके fundamental right की violation वहाँ पे हो रही है वो अपने fundamental right की enforcement के लिए सीधा Supreme Court को जो है वहाँ पे जा सकता है Supreme Court में directly जा सकता है Article 32 provide for speedy treatment against the violation of the basic right of the citizen तो Article 32 calendar जो है citizen के जो right है उनका speedy treatment के जाता है जल्दी से जल्दी जो है वहाँ पे justice जो है अगर fundamental right की enforcement हो रही है तो वहाँ पे person को provide किया जाता है इसके अलावा appellate jurisdiction भी है appellate jurisdiction जहाँ पे high court के decision के against जब Supreme Court appeal सुनती है तो उसको Supreme Court का appellate jurisdiction जो बोला जाता है constitutional matters appeal in the civil cases and appeal in the criminal cases तो ऐसे cases जिनकी जिसका decision जो है criminal cases में अगर decision high court ने दिया है तो उसकी appeal आप Supreme Court में कर सकते हैं civil cases में अगर decision high court ने दिया है तो उसके appeal आप कर सकते हैं तो यहां पे बताया गया है कि high court किसी भी matter में decision को decree को final order देता है चाहे वो civil matter है चाहे criminal matter है तो उस condition में इसकी appeal आप Supreme Court में कर सकते हैं condition यहां पे यह है कि यहां पे new article यहां पे include किया गया है इस country यह है कि high court ऐसे matter में जहां पे उसने कोई decision किया है और final order की है similar criminal matter में अगर वो चाहता है कि इसकी appeal Supreme Court में ओ तो इसके लिए वो एक certificate पार्टी इसको देगा और पार्टी फिर जो है इसकी appeal Supreme Court में कर सकते हैं प्रायर टू अमेंडमेंट ऐसा नहीं था पहले इस अमेंडमेंट से पहले 44th अमेंडमेंट से पहले किया प्रस्मेजन था कि high court जो था certificate तभी सिरुफ पार्टी की application पे ही देता था लेकिन इस amendment के बाद जो है high court अपने motion पे भी on its own भी जो है वहां पे एक certificate दे सकता है और appeal अलॉग कर सकता है तो चाहे constitution matter हो civil matter हो criminal matter हो सभी में high court जब तक certificate नहीं देगा appeal का तब तक उसकी appeal supreme court में नहीं की जा सकती है तो यह है आपके पास अब दूसरा आपके पास appeal in the civil cases section 133 तो जितने भी civil cases जिन पे decision high court ने दिया है उसकी decision दिया है कोई decree दिया है को final order दिया है और civil proceeding में उसकी appeal जो है high court को की जा सकती है लेकिन यहां पे भी certificate जो है जुरूरी है इन सच cases any method of public importance certificate high court तभी देगा उस civil matter में appeal से later जब उसको लगता है कि matter ऐसा है जो कि public importance का है और उसको यह लगता है high court को लगता है कि supreme court इस पे decision दे इस question को supreme court जो है इस पे decision दे यह जरूरी है तो ऐसे cases में फिर civil cases में भी high court अगर certificate दे जता है इन दो चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तो इसकी appeal supreme court में की जा सकती है अगर high court को लगता है कि उस decision जो हमने किया है वहाँ पे substantial question of public importance या फिर law से लेटर वहाँ पे कोई question create हो जाता है जिसको एक वार supreme court को देखना जरूरी है तो इसकी appeal फिर supreme court में की जा सकती है appeal in the criminal cases तो criminal cases में भी appeal supreme court को की जा सकती है article 134 जो है इसके बार में बात करता है तो high court ने कोई भी judgment या final order या किसी को सजा proceeding जो है sentence अगर criminal proceeding में दी है तो उसकी appeal high court supreme court में की जा सकती है कब की जा सकती है जब without the high court certificate तो criminal cases में जो supreme court को appeal है वो without the high court certificate भी हो सकती है with the high court certificate भी हो सकती है ये दोनों चीज़े आपको पढ़नी है तो criminal matter में supreme court को appeal जो है high court के certificate के साथ या बिना high court के certificate के भी की जा सकती है without high court certificate कैसे appeal can be made to the supreme court against the decision of the high court in the following cases ऐसे cases जहां पे high court ने कोई decision दिया है वहां पे supreme court जो है बिना certificate के भी उसकी सुनवाई कर सकती है वो कब होता है then high court has overturned the order of acquittal of any accused person by the sovereign court in appeal and has given him to the death sentence अगर मा लिजे session court ने किसी matter में किसी person को acquittal वहां पे कर दिया था बदर किसी case में उसको बड़ी कर दिया था acquittal होता बड़ी कर दिया है लेकिन जब वो case high court में आया तो high court ने उसका acquittal cancel कर दिया उसका accutal वहाँ पे cancels कर दिया और उसको death punishment दे दी तो देखिए पूरा जो case ना हो चेंज हो गया session court में किसी criminal cases में किसी को जो है जो उसको किसी criminal case में बरी कर दिया अब इसकी appeal high court में हुई high court के पास जब ये case आया तो उसने उसके accutal को तो रद किया ही उसको फासी की सजा दे दी तो ऐसी appeal directly Supreme Court में जा सकती है और वहाँ पे High Court का certificate भी आपको नहीं चाहिए दूसरा The High Court has appealed to the Court of Appeal 700 Court to consider any cases and awarded death sentence to the accused himself The High Court खुद भी जो है वहाँ पे appeal वहाँ पे कर सकती है जहाँ पे 700 Court ने death award जो है किया हुआ है उसको But in cases in which High Court has reversed the order of the conviction of the accused person in the appeal and has ordered to release an appeal will be made to the Supreme Court The word deprivation does not only mean complete discharge It also includes in which the death penalty is changed and sentenced to the life imprisonment तो यहाँ पे यह भी बताया गया है कि चाहे High Court ने ऐसा भी decision जो किसी की conviction को अगर किसी को वहाँ पे सजा हो गई है और High Court ने जिसको Session Court ने सजा दी थी उसको convict कर दिया था उसको वहाँ पे उसने बरी कर दिया तो ऐसे cases में Supreme Court को appeal बिना किसी certificate की जा सकती है तो अगर दो matter यहाँ पे हैं दो चीज़ा यहाँ पे आपके सामने आती है कि Supreme Court कैसे जो है किसी भी criminal case में appeal directly सुन सकता है उसको High Court certificate के जूरत नहीं है वो तब होता है जब High Court ने किसी matter में जो conviction किसी person का session court में हो रखा था उसने High Court में जब केस आया तो उसको फास्तिक सजा दे दी तो direct appeal in Supreme Court में कर से था दूसरा जब High Court के पास कोई case आया था session court से और session court ने वहाँ पे किसी को convict कर रखा था जैसे वो case High Court में आया High Court में उस person को conviction की जगा पे उसको वहाँ पे release के order कर दिये तो उस condition में भी आप Supreme Court में direct appeal कर सकते है From the certificate of the High Court अब कौन से केसे जहाँ पे High Court के certificate के साथ appeal होती है Article 134 according to the High Court section 134 added by the 44th amendment 1978 यह नया article वहाँ पे add हुआ 44th amendment के साथ certificate that if the case is worthy of appeal or Supreme Court it will be appealed इसके लावा High Court को लगता है ऐसी कोई भी civil criminal matter में appeal जो की Supreme Court को की जारे चाहिए वो with certificate भी उसको अलाग कर सकता है The right to give a certificate of appeal in criminal matter is a discretion of the High Court तो किसी criminal matter में certificate देना appeal के लिए यह High Court की discretion पे डिपेंड करता है not exercise its discretion arbitrary लेकिन High Court इस discretion का मनमाने तरीके से यूज नहीं करेगा वो accepted principle का वहाँ पे definite principle जो बने हुए उनका यूज वहाँ पे करेगा तो criminal matter में appeal जो है without the certificate of High Court और with the certificate of High Court जो है की जा सकती है यह आपने यहाँ पे पड़ा सिदेश्वाज में स्टेट और वेस्ट मुगाल के एसस में सुप्रीम कोड ने बोला था कि जो हाई को गाइड लाइन दी गई है स्टेट को देते चाहिए उनको उनको उनसा गाइड लाइन को follow करना चाहिए अब आपके पास आपील to the special permission आर्टिकल 136 के अंडर यहाँ पर बहुत ही इंपोर्टेट अपील की बात की गई है कोई भी डिसेजन इंडिया की कोड का कोई भी डिसेजन किसी वी ट्रिमिनल के थू ठीक है किसी वी ट्रिमिनल का डिसेजन यहाँ पर डिक्री रिटेंशन संटेंस और पास में ट्रिमिनल of इंडिया किसी भी कोड यह पर डिसेजन में जिसकी अपील फर्दर नहीं हो सकती है तो आप 130 आप 15 सेजने और किसी पील कोड ने नहीं कर सकते हैं तो वहाँ पे आप एक application Supreme Court को directly Article 136 के under लगा सकते है और इसके बाद जब Supreme Court जो है उस application को देखेगा और उसको लगता है कि वहाँ पे कोई भी ऐसा question है इसको और इसको सुनना जूनी है तो उस appeal to accept का सुना है तो ऐसे cases जहाँ पे appeal हो ही नहीं सकती थी तो आपको Supreme Court को under Article 136 उस appeal क को सुनने का भी राइट दिया गया है इसके लिए parties को Supreme Court में application लगानी होगी और उस application को लेने के वाद Supreme Court decide करेगा कि हमने ये case लेना है कि नहीं लेना है तो 136 में ऐसे order, ऐसे decision, ऐसी sentence जिसकी against appeal आप किसी भी court में नहीं कर सकते थे especially law में लिख रखा था तो आप एक chance और ले स सकते हैं कि ऐसा decision हुआ है और under law मुझे कोई भी appeal allowed नहीं है तो please और यहां पर कोई question बनता है law का सब सचे question of law है यहां पर आप इस appeal को accept करिए तो आर्टिकल 136 की पावर का यूज़ करके Supreme Court चाहे तो ऐसी appeal को accept कर सकता है इसके अलावा consultive empowerment है आर्टिकल 143 के अंडर इसके अंडर प्रेजिट को लगता अगर चाहे प्रेजिट कभी भी चाहे तो किसी भी legal matter पे Supreme Court से कभी भी सलाह जो है ले सकता है इसको consultive empowerment बोलते है और यह सलाह जो है प्रेजिट के लिए मालना जरूरी नहीं है कि वो लेकिन वो किसी भी legal matter में Supreme Court से प्रेजिट जो है सलाह माग सकता है कहां माग सकता है जब प्रेजिट को लगता है ऐसा कोई question जो law से लेटेड है और इसको सुनना जरूरी है उसके बारे में राय लेना जरूरी है और यह ऐसी public importance का subject है जिसको Supreme Court से opinion लेना उसके बारे में बहुत जरूरी हो जाता है तो article 143 के अंडर Supreme Court को वहाँ पे advise करने का right मिल जाता है United State of America या Australia में ऐसा कोई भी right नहीं है लेकिन Indian Constitution के अंडर यह right दे रखा है Supreme Court को कि अगर President उससे जो है article 143 के अंडर जो है अगर कोई advise मांगता है तो उस advise पे अपनी opinion देना जो है जहाँ पे Supreme Court के लिए लाजबी है यह बात अलग है कि President जो है उस appeal को जो है उसके बारे में consider करता है या नहीं करता है वो अलग बात है यहाँ पे यह चीज़े आपे है इनरी special court of India AR 1973 cases में साब बोला गया था Supreme Court के थ्रू कि Supreme Court bound है अगर President ने कोई opinion मागी है किसी legal matter में तो Supreme Court bound है उस opinion को देने के लिए the court also has said that opinion given by Supreme Court is binding on all courts और इसके लावा Supreme Court की कोई भी opinion है वो बाकी सभी court के लिए भी binding हो जाती है लेकिन President जो है उस opinion को माने या ना माने इसके लिए President जो है bound यहाँ पे नहीं है यही चीज़ जो यहाँ पे बोली गई है तो यह है आपके पास Supreme Court Supreme Court में judges की appointment कैसे होती है उनका compensation क्या है उनकी removal कैसे होता है और कौन-कौन से jurisdiction उनके पास है जहां पर directly case को सुन सकते है तो आपने देखा वहाँ पे कि Supreme Court को जो है fundamental right article 32 के अंडर जितने भी रिट्स है वह directly वहाँ पे सुन सकता है इसके लाव आपने देखा क्योंकि पास appealate jurisdiction भी है appeal के थूँ भी Supreme Court के आपास बड़े सारे cases आते है constitutional matter भी आते है civil matter से लिटर भी appeal भी आती है उसके बाद आपने advisory jurisdiction भी देखा यह सारी चीज़े आपने पड़े अब आपके पास यहाँ पे है high court जो हर एक state में high court होती है वहाँ पे judges की appointment कैसे होती है और इनका jurisdiction यहाँ पे क्या है तो introduction दुखिए by the article 214-237 तो 214-237 तक जो है वहाँ पे constitution of India में state की judiciary की बात यहाँ पे की गई है high court है बिन गिवन तो इन articles के अंडर हर एक state में अपनी एक high court की establishment की बात जो है की गई है हाँ एक दो से ज्यादा स्टेट के लिए भी एक joint judiciary भी हो सकती है जैसे पंजाबा हर्याडा जो है अलग लग स्टेट्स है लेकिन उनकी जो हाई court एक ही है जैसे तिलंगना और हैदरवाद भी ऐसे है जहां पे एक ही जुडिश्री हाई court वहाँ पे है इस state has high court हर एक state जो है उसकी अपनी एक हाई court होती है जो पार्लिमेंट चाहे तो एक से ज्यादा state के लिए एक single high court भी वहाँ पे बना सकता है जैसे कि मैंने अब आपको बताया constitution of high court तो high court का constitution का composition क्या होता है तो each high court has a chief justice तो हर एक high court में एक chief justice होगा और other judges होगे जितना की president को लगता है कि appoint होने चाहे तो president जो है chief justice की appointment करता है इसके लबा other judges time to time जो है उनकी appointment करता रहता है बढ़ाता रहता है उनको the constitution does not set a maximum number of high court judges constitution में ये कहीं पे लिख रखा कि maximum number of high court judges कितने होंगे ये according to the need ही वहाँ पे determine किया जाता है तो यहाँ पे clear है कि एक high court में एक chief justice of that particular high court होगा और इसके लाबा other judges होगे जिनकी संख्या जो है वो determined नहीं है उनको time to time according to the need बढ़ाया जा सकता है qualification of judges क्या है तो 217 article में judges की qualification यहाँ पे बता रखी है और ये citizen of India होना चाहिए जैसे कि आपने पढ़ा यहाँ पे high supreme court में भी यही पढ़ा दूसरा India has had a judicial office in the territory for at least 10 years कोई भी judicial office उसने पिछले 10 साल के लिए hold किया हो और कोई भी judicial office पिछले 10 साल तक उसने इंडिया के territory में hold किया हो has been advocate in the high court for at least 10 years या फिर पिछले 10 साल तक वो high court में एड़ोकेटर रहा हो तो फिर वो eligible हो जाता है high court का judge बनने के लिए इसकी ओथ जो है वो governor कराता आपको पता है जैसे की supreme court के judges की जो है ओथ है वो president कराता है high court के जजों की जो ओथ है वो governor कराता है और यह अपनी post पे 62 year तक तो appointment रहते हैं अपॉइंटमेंट अउजजिस तो यह आपको पता है प्रेजिडेंट अपॉइंट जो है इन जजों को अपॉइंट करता है लेकिन जब वो प्रेजिडेंट जो है जजों को appointment करता है तो he appointed chief justice in the consultation with the chief justice of supreme court सबसे पहले वो high court के जो chief justice होता है उसको appointment करता है और जब वो High court के chief justice को appointment करता है तो वो किसका opinion लेता है supreme court के chief justice का इंडिया के chief justice का आपीनन वहाँ पे लेता है और साहट में governor of the state का opinion आपे लेता है तो President जो है chief justice of India और govern की help से जो है उस state के chief justice और other justice के appointments मेंट करता है वायल appointing other judges, he may also concerned thatừa चीफ जसेट रूप कंसर्न हाई कोट एडिशन टू दा सैड़ परसन जैसे मैं अनुको बताया कि अधर जजिस की जब वो अपाइटमेंट करता है तो वो उस हाई कोट के जो चीफ जसेट होता है उसकी सलाव वहां पे लेता है गवर्णन की सलाव वहां पे लेता है गैलरी अलांसेस जो है वो उनको भी पैस्क्राइब कर सकता है अब इनका जूजिक्शन क्या है तो यह तो आपने देख लिए कि किस तर किस इंक कि अपॉइंटमेंट होती है क्या इसकी कॉलिफिकेशन है रिमूवल इनका भी वैसे ही है जैसे आपने जो है वहां पे सुप जो है उनको फीचर सिमिलर केसिस में अडॉप्ट कर सके यूज ऑफ जो है वह सारी जिश्क्शन का यूज करता है अपने जितना भी स्ताफ चाहिता है जो भी कोड जो भी रूल एन रेगलेशन जो बनते है उनको वही बनाता है सारा एडमिस्रेशन भी चलाता है यह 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 आए गहे है इस यह जो फाले जिश्क्षिन पर है को नहीं था लेकर हाइक को जो है इसके रगार्डिंग जो हाई को का वह ही है जो कि गवर्मेंट फ इंडिया एक था के अंडर जो था तो गवर्मेंट ऑफ इंडियाक्ट नैंटी थाटिफाइव आपको पता होगा इंडियन कॉंसिटुशन बनने से पहले देश अजाद जब हो जाता है 1947 को और जब तक हमारा कॉंसिटुशन एप्लिम्ट नहीं होता इस दौरान इंडिया में जो शासिन चला है और वहां पर जो पावर हाइप को थी वह आज यहां पर पावर है उस टाइम पर प्रीवी कॉंसिल के डिसीजन जो थे वह बाइंडिंग होते हैं थे हाइप पे और आज भी वह प्रीवी आज आज बावर के पावर है कि जितनी भी सावनेड कोड है सेशन कोड है इसके लावा जितनी किमिल और इंस्पेक्शन कर सकता है और उन पे कंट्रोल जो है कर सकता है under the section 2 under article 2 to 7 each high court has a power to take care of the all court and tribunal in the area in respect of which it exercise jurisdiction तो high court के पास यह power है कि वो अपनी jurisdiction के अंडर जो भी courts और tribunal आती है उनको जो है वहाँ पे inspect करें उनकी take care करें for this purpose the high court is empowered to demand return from the subunit court to make rule for the regulation of their functional proceedings इसके लाबा high court के पास यह power है कि वो उन courts के regarding जो rule है कि कैसे proceeding चली उनको वो बना सकता है ताकि better functioning of proceeding जो है चल सके इसके इसके लाबा book, entries, form, account given by their functionaries, high court, sheriff and clerk of those court office mirror and rejection इसके लाबा high court का जो sheriff होता है, clerk होता है other office mirror होते है उनकी appointment भी जो है high court वहाँ पे करवाता है one can also decide fee schedule for the lawyers and the lawyers का fee schedule भी वहाँ पे decide किया जा सकता है तो यह सारी जो है छोटी court जितनी भी है 7-0 court की जितनी भी है उनका inspection और jurisdiction जो है high court वहाँ पे देखता है article related jurisdiction किया है article related jurisdiction जो है इसको आप article 226 के अंडर जो है पढ़ सकते है article 226 साब को पता होगा जिसमें high court के पास power है कि वो writ जो है वहाँ पे accept कर सकता है आपको writ मैंने पढ़ा दी है supreme court जो है writ एकसप करता है 32 article के अंडर और high court जो है रिट accept करता है 226 के अंडर और वहाँ पे 226 के अंडर जितनी भी रिट्स हैं उस पे जो है उनके अंडर जो है high court कोई भी रिट जो है issue वहाँ पे कर सकता है यही article related jurisdiction जो है high court का है तो यह है आपके पास supreme court high court thank you so much